एक स्वस्थ शरीर एक स्वस्थ भविश्य को जन्मन देता है इसी सोच को सागार करने है तू पूरवी सिंगभूम के 11 प्रकंडों में मात्रित्व शिशू स्वास्थ जात्शिविर आयूजित किया गया मात्रित्व शिशु स्वास्थ जांट्शिविर में गर्भवती महिलाओं का ANC चेकप, हिमोग्लोबिन एवं BP की चार्च, बच्चों का वजन, बाजु माप, एनीमिया टेस्ट, महिलाओं में IFA एवं कैल्शिम टाब्रेट वित्रण आधी सुनिश्चित की जाती है साथ हे कुपोशित बच्चों के पहचान और उन्हे कुपोशन उपचार के इंद्र भेजना, सही खानपान और आरन युक्त भूजन, साख सबजी का सेवन और पौश्टिक आहार सम्मंधित जानकारी भी दी जाती है पूर्वी सिंग भूम के 56 पंचायतों में शुक्रवार 9 दिसंबर 2022 को आयोजित एंशिविरों में कुल 1787 गर्भवती महिलाओं का ANC चेकप किया गया कुल 66 महिलाओं की प्रेग्निंसी टेस्ट की गई, सम्मिली तोर पर 1775 महिलाओं की हिमोग्रोविन चाच की गई, कुल 1787 महिलाओं का BP टेस्ट किया गया कुल 46,360 IFA टैब्रिट बाटे गये, कुल 49,440 कैल्शियम टैब्रिट बाटे गये, कुल 27 किशोरियों की एनिमिया जाच की गई, 1702 बच्चों की व्रिधी की निगरानी की गई आयोजित सभी शिविरों में कुल 135 अलप कुपोशित बच्चों को चिनहित किया गया गर्भवती महिलाओं, धात्री माताओं, किशोरियों और भावी पेड़ी को एक सेहत मंद जिंदगी देने के लिए जिला अधिकारी, पूर्वी सिंग्भूम, श्रेमती विजया जाधव, समाज कल्यान शाखा, प्रखंड पदा अधिकारी, पंचायत प्रतिनिध्यों एवं स्वास्त विभाग द्वारा, मात्रित्व शिशू स्वास्त जात्शिविर की ये पहल बड़े स्तर्पर लोगों में जागरुकता बढ़ाने का एक कारगर माध्यम बन गई है। इस पहल के अंतरगत प्रतेक माह की नौ तारीख को पूर्वी सिंग्भूम के सभी पंचायतों में मात्रित्व शिशू स्वास्त जात्शिविर का आयोजन किया जाएगा। आप सभी सम्मानित नागरिकों से हमारी विनम्र अपील है कि आप मात्रित्व शिशू स्वास्त जात्शिविर में अपनी उपस्तिथी ज्यादा से ज्यादा दर्च करवाएं। और इस स्वास्त जात्शिविर का लाभ लें। इवं दूसरों को भी प्रेरित करें। जिला फ्रशासन, पूर्वी जम्शित्पूर की पहल